हेलो स्टूडेंट्स, हमने बी ए B.sc का maths ordinary differential equation start करा था, जिसका हम चैप्टर नंबर हमने सेकंड स्टार्ट करा था, equations of first order but not first degree. Last lecture में हमने इसकी लैग्रेंजेस फॉर्म करी थी, तो आज इसकी हम फॉर्म करेंगे क्लैरूट्स फॉर्म क्या होती है। क्लैरूट्स इक्वेशन या Clairaut's form is a particular case of Lagrange equation. Lagrange equation अगर आपको याद हो, लैग्रेंज इक्वेशन हमने पढ़ी थी y is equals to x into function of p plus function of p, ये पढ़ी थी। क्लियर है? तो इसमें अब लैग्रेंजी और क्लैरूट्स फॉर्म में क्या डिफरेंस आया? इसमें तो कहा था लैग्रेंजी ने कि ये फंक्शन p होना चाहिए, चाहे वो p हो जाए, चाहे वो p स्क्वायर हो जाए, p क्यूब हो जाए, जो मर्जी हो जाए, बस p होना चाहिए। लेकिन क्लैरूट्स फॉर्म ने क्या कह दिया कि जो फंक्शन है वो सिर्फ p बनना चाहिए, ना p स्क्वायर हो सकता है ना दिस। तो मतलब ये कौन सी है, the differential equation of the type this is known as the Clairaut's equation. ठीक है जी, द डिफरेंशियल इक्वेशन अगर जो लैग्रेंजे, लैग्रेंजे इक्वेशन है y is equals to x into में फंक्शन ऑफ p प्लस में f ऑफ p, ये फंक्शन ऑफ p है, ये कौन सी इक्वेशन थी, लैग्रेंजी थी। लेकिन क्लैरूट्स ने क्या कहा कि जो ये वाला फंक्शन है ये सिर्फ p ही हो सकता है, इसके अलावा कुछ नहीं हो सकता, प्लस में फंक्शन ऑफ p। तो ये फॉर्म कौन सी बन गई, ये आपकी बन गई Clairaut's form, Clairaut's equation sorry. ठीक है जी, इस चीज को ध्यान रखना। तो सेम वही इसका प्रूफ चलेगा। तो हम अब इसके सीधा क्वेश्चंस करते हैं, वही सेम कि अगर ये आएगा निग्लेक्ट कर दोगे, हमें D P by D x की वैल्यू मिल जाएगी, तो हम इसको सोल्व करेंगे। तो हम इसके डायरेक्ट क्वेश्चंस करते हैं, फिर भी कोई डाउट आएगा तो हम पूछ लेंगे, देख लेंगे सॉरी। तो एक चीज और ध्यान रखना, इसमें क्लैरूट्स फॉर्म में क्या होगा, आपको y इस टाइप की इक्वेशन दे रखी होगी और इसका सॉल्यूशन डायरेक्ट ये होगा। ठीक है, क्या होगा, सिर्फ जो जो कांस्टेंट है वहां, जो जो p है वहां c पुट करना। ये आया कैसे, हम इस चीज को देख लेते हैं एक बार, ताकि क्वेश्चंस आपके बहुत इजी से हो जाए। बस जैसे ये क्वेश्चंस आपके जब आप एमएससी का एंट्रेंस दोगे या नेट करोगे उसमें बहुत पूछे जाएंगे, क्योंकि इसमें डायरेक्ट लॉजिक है, बच्चे इसको निकालने बैठेंगे। लेकिन अगर आपको पता होगा कि ये क्लैरूट्स फॉर्म है तो आप इन क्वेश्चंस को बहुत ईजी से कर सकते हो, क्योंकि आपने क्या करना है, जैसे ही क्लैरूट्स फॉर्म देखी तो देखना जब सोल्व करोगे तो p डायरेक्ट ही कांस्टेंट के इक्वल आएगा, तो p को c पुट कर दोगे तो आपके पास आंसर आ जाएगा। देखो ये इक्वेशन है Clairaut's form, d y by d x निकाला सेम उसी तरह से, फिर क्या होगा, p से p कैंसिल हो जाएगा तो dp ये चीज बनेगी, फिर ये फैक्टर बनेगा, ये निग्लेक्ट कर दोगे, प्रोडक्ट जीरो है, ये जीरो नहीं हो सकता, dp by D x को जीरो होना पड़ेगा, तो यहाँ से p डायरेक्ट कांस्टेंट हो जाएगा। तो putting p equal to c we get the required solution. तो ये ध्यान रखना, जैसे ही क्लैरूट्स फॉर्म होती है, क्लैरूट्स फॉर्म डायरेक्ट ही जहां जहां p होगा वहां कांस्टेंट पुट करना होता है क्लैरूट्स फॉर्म में चेंज करके।
तो हम इसको करके देखते हैं। तो we however if however we eliminate p between the given equation and relation this we another we get another solution called the singular solution. क्या कह रहा है वो कि अगर मैं एलिमिनेट कर दूं p को between the given equation first and the relation x plus P P, इसमें से तो हमें एक अनदर सिंगुलर सॉल्यूशन मिल जाएगा जिसकी बात हम बाद में करेंगे। अब इसको देखते हैं। देखो पहले ये चीज़ है, अब अगर आपको नहीं पता लग रहा कि कौन सी इक्वेशन है, आप पहले इसको सोल्व करो, इसको सोल्व करो। इसको कैसे सोल्व करा, इसकी स्क्वायर को इसके ऊपर ले गए अंडर रूट में, तो देखो डायरेक्ट फॉर्म बन गई क्लैरूट्स फॉर्म। क्लैरूट्स फॉर्म बन गई y is equals to, ना ये देखो लेग्रेंजे है, लेग्रेंजे होता, लेग्रेंजे भी हो सकती है, ये पर्टिकुलर केस है, लेग्रेंजे से भी सोल्व कर सकते हो, लेकिन आपको डायरेक्ट पता लगेगा क्लैरूट्स फॉर्म है। क्लैरूट्स फॉर्म में एक्स जो है इंटू पी होता है, पी स्क्वायर नहीं हो सकता, पी क्यूब नहीं हो सकता, ये होता है। और इसको, इसका आपको डायरेक्ट सोल्यूशन पता है, जहां जहां पी है वहां क्या पुट कर दोगे सी। देखो replacing p by c constant then which is the required solution. Same यही क्वेश्चन होगा, the given equation is this है, तो सबसे पहले इसको सोल्व करा, पी इस टाइप से, ये सेम क्या बन गई, क्लैरूट्स फॉर्म बन गई, y is equals to p into में x plus में फंक्शन ऑफ p, तो बस क्या करोगे p को सेम रिप्लेस कर दोगे अनदर कांस्टेंट c से, तो वो आपकी रिक्वायर्ड इक्वेशन आ जाएगी। नेक्स्ट एग्जाम्पल है आपका solve p is equals to log p x minus y, p is equals to log, तो पहले आप इस लॉग को हटाओ, एक्सपोनेंशियल फंक्शन ले लो। जैसे ही आपने एक्सपोनेंशियल लिया तो यहाँ से लॉग हट जाएगा, तो ई की पावर पी हो जाएगी ये, तो ये सेम बन गया वही p y is equals to p x into में इस फंक्शन ये बहुत ईजी है ये और ये बहुत आती भी है क्योंकि इसमें डायरेक्ट लॉजिक है, कई बच्चे इसको सॉल्व करेंगे इसका सोल्यूशन फाइंड आउट करने के लिए, लेकिन आपको डायरेक्ट पता होना चाहिए कि क्लैरूट्स फॉर्म है, जहां जहां पी है वहां कॉन्स्टेंट आ जाता है। सेम यही फोर्थ है, solve the differential equation this type की, तो पहले इसको सोल्व करा, sine, sine A cos B minus cos A sine B का फॉर्मूला लगाया, साइन ए माइनस बी, तो फिर क्या करा साइन इनवर्स बना दिया, तो क्लैरूट्स फॉर्म बन गई, तो डायरेक्ट उसका सोल्यूशन निकाल दिया, क्या करा पी को सी पुट कर दिया। तो ये बहुत, ये एक्सरसाइज बहुत इजी है 2.4, और इसमें से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। क्लियर है? तो आज के लिए इतना ही। तो अब हमारा जो फर्स्ट सेक्शन था उसमें फर्स्ट और सेकंड चैप्टर थे, ठीक है जी। तो मैंने आपको 2.4 तक कंप्लीट करवा दिया है, तो इसकी जो 2.5 और 2.6 रह गई है, सिर्फ 2.5, 2.6 रह गई है, जिसको हम, अम, बाद में देखेंगे अगर टाइम बचेगा, क्योंकि 2.4 तक आपका पूरा क्वेश्चन कंप्लीट हो जाता है। क्लियर है? तो कल से हम, तो जो नेक्स्ट लेक्चर आएगा आपके पास, नेक्स्ट लेक्चर आएगा थर्ड चैप्टर, जो कि, जो कि सेकंड सेक्शन है आपका। तो अपनी 2.4 तक कंप्लीट करना, 2.4 तक आपका एक सेक्शन बहुत इजी से बन जाएगा, पूरा क्वेश्चन कंप्लीट हो जाएगा। अगर फिर भी कुछ रहेगा तो हम बाद में, मैं इसकी बाद में वीडियो बना दूंगी, तो आप इसको देख लेना। तो और नेक्स्ट वीडियो में मैं इसका सेकंड सेक्शन यानी कि चैप्टर नंबर थर्ड स्टार्ट करूंगी। Thank you.